दोस्तों, एक बार फिर एक और शानदार वीडियो मैं आपके लिए लेकर के आ गया हूं और आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं यूपी बोर्ड 12th क्लास के स्टूडेंट्स के लिए उनके इंग्लिश का question paper का जो 2023 board exam में हुआ था उसका फुल सोल्यूशन आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं। साथ ही साथ हम लोग देखेंगे कि board exam में copy किस तरीके से लिखी जाती है, ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले इसमें सेक्शन ए आता है। ए सेक्शन में एक अनसीन पैसेज दिया रखा होता है। उस पैसेज को सबसे पहले हम बहुत अच्छे से रीड करेंगे और रीड करने के बाद फिर जो इसमें मतलब जो जिनमें हमारे आंसर होते हैं वो लाइनों को आप अच्छे से मतलब लाइन वगैरह खींच लीजिएगा, जिससे क्या होगा कि आपको इनके आंसर मिलाने में और आंसर लिखने में काफ़ी आसानी हो जाएगी। तो सबसे पहले क्या करेंगे, फिर उसमें सेक्शन ए डालेंगे, आंसर नंबर ए अपना डालेंगे, उसके बाद में ए बी सी और आपका डी और ई, इस तरीके से जितने भी क्वेश्चन होंगे उनके आंसर आप बहुत हम लोग क्या करेंगे बहुत अच्छे से लगाएंगे। तो बहुत ज़रूरी होता है राइटिंग का आपको विशेष तौर पे ध्यान रखना, क्योंकि राइटिंग अगर आपका अच्छा है तो डेफिनेटली आपके नंबर बड़े मिलेंगे। उसके बाद ये जो सारे क्वेश्चन हैं आपको अच्छे से करने होंगे। उसके बाद सेक्शन बी हमारा स्टार्ट होता है, राइटिंग सेक्शन। इसमें आपको एक ऐसे टाइप का आता है, मतलब एक आर्टिकल आता है, वो आपको लिखना है। तो अच्छे से अच्छे से हेडिंग लगा के उसको लिखिएगा जैसा कि आपको इस copy में लिखा हुआ हो। साथ ही साथ जैसे ही आपका पेज पूरा हो तो पीटीओ उस पर ज़रूर लिख दें और फिर उसके बाद आगे आप बढ़ते चले जाएँ, जितना भी आपका लंबा मतलब आंसर आपको देना है उस हिसाब से आपको बढ़ना है। तो copy को देख लीजिएगा किस तरीके से copy लिखते हैं, किस तरीके से राइटिंग होना चाहिए। राइटिंग बहुत इंप्रूव कीजिएगा अगर आपका राइटिंग ठीक नहीं है तो। ये क्या होता है हमारा इस तरीके से पूरा यहाँ पे हो जाता है। तो copy किस तरीके से चेक होती है, बिल्कुल यही पैटर्न रहता है जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दिया है। इसको बहुत अच्छे से देखिएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर हमारा तीसरा है, इसका आंसर हम इस तरीके से लिखेंगे जैसा कि आपको आ, मतलब board exam में तो इसमें दो क्वेश्चन आते हैं, उसमें से एक ही हमें करना होता है, अथवा में आता है यानी और में आता है, तो उसको हमें क्या करना वो तो नीचे वाला हमने करके देखा। उसके बाद हम बात करते हैं इसमें जो हमारा ग्रामर सेक्शन होता है उसमें किस तरीके के क्वेश्चन आते हैं वो ज़रा देखिएगा। तो ग्रामर सेक्शन की यदि मैं बात करूं तो इसमें इस तरीके के क्वेश्चन आते हैं, तो आपको इस तरीके से उनके मतलब आंसर लगाने होते हैं, ठीक है। सभी तरीके के इसमें क्वेश्चन होते हैं मिक्स, यानी ये वोकैब पे डिपेंड वाले क्वेश्चन होते हैं, मतलब जो शब्द भंडार होता है वोकैब आपकी जो होती है उससे रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं शुरुआत में। उसके बाद में जो हमारा ये सेक्शन सी होता है, जैसा कि आपको स्क्रीन पर यहाँ पे बहुत अच्छे से दिखाई दे रहा है। उसके बाद आगे इसमें देखिएगा फिर हमारा जो होता है फिर आंसर देखिएगा, पांचवा जो हमारा क्वेश्चन होता है उसके आंसर इस तरीके से इनडायरेक्ट स्पीच हो गया, कॉम्प्लेक्स हो गया, नेगेटिव। अगर इस इस वीडियो का, इस पेपर का फुल सोल्यूशन देखना चाहते हैं बहुत अच्छे से, तो मैंने पहले ही ऑलरेडी वीडियो डाल रखा है, तो आप डिटेल से सभी के मैंने बहुत अच्छे से आपको करके दिखा दिए हैं, ठीक है। उसके बाद में क्या होता है कि एक स्टोरी आती है, जैसा कि सिक्स नंबर क्वेश्चन पे, तो स्टोरी को आप इस तरीके से लिखेंगे जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। उसके बाद इसमें सेक्शन डी आपका शुरू हो जाता है।
लिटरेचर वाला जिसमें पोइट्री, प्रोज और सप्लीमेंट्री आती हैं। तो प्रोज से आपको क्या होता है, दो शॉर्ट टाइप के क्वेश्चन करने होते हैं जैसे सेवन नंबर में, तो जो भी आपको आते हो वो आप उनमें से दो करेंगे, चार आपको आएंगे, दो आपको करने होते हैं, जैसा कि इसमें आपको करके दिखाया गया है, ठीक है। उसके बाद में क्या होता है, आठ नंबर में क्या होता है, एक लॉन्ग क्वेश्चन आता है आपका प्रोज से ही, तो ये लॉन्ग टाइप का क्वेश्चन हो गया। तो बहुत अच्छे से राइटिंग का आपको विशेष तौर पे ध्यान रखना है। एक साइड में आपका पेपर भी है और किस तरीके से कॉपी में लिखना चाहिए ये सारा का सारा बहुत अच्छे से आपको दिखाई दे रहा है। डियर स्टूडेंट, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ चैनल को शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दें। उसके बाद में देखिएगा यहाँ पे आंसर नंबर नाइन का अगर हम लोग बात करें तो इसको देखिएगा। उसके बाद आपको टेन नंबर पर सेंट्रल आइडिया आपको लिखना होता है, तो जो भी आपको बहुत अच्छे से इनको देख लीजिएगा तो क्या पैटर्न होता है। उसके बाद हम बात करते हैं अपने इसमें ग्यारहवें क्वेश्चन की, तो वो इस तरीके से आपको सॉल्व करना है। ये भी आपका सप्लीमेंट्री रीडर्स होता है, इसमें शॉर्ट टाइप के दो क्वेश्चन आपको करने होते हैं, जैसा कि इसमें हमने आपको करके दिखाया। उसके बाद में एक लॉन्ग टाइप का क्वेश्चन इसमें से आता है, इसको करने के बाद आपको केवल और केवल अपना रोल नंबर यहाँ पे लिखना होता है, तो बहुत अच्छे से देखिएगा। तो इस तरीके से ये कॉपी बहुत अच्छे से थी, हंड्रेड नंबर यहाँ पे इसको मिल गए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ चैनल को शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दें, ताकि आपको आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिले। बेल आइकन।